देश में मॉब लिंचिंग की घटनाएँ बढ़ रही हैं। वहीं दूसरी तरफ महाराष्ट्र बीजेपी के मैनिफेस्टो में वीर सावरकर को भारत रत्न दिलाने के वादे से राजनीति जो है अब गर्मा गई है। इसी को लेकर हमारी सहयोगी भावना अरोड़ा ने कांग्रेस राज्यसभा सांसद प्रदीप टम्टा से खास बातचीत की है।
मॉब लिंचिंग को लेकर देश के गृह मंत्री ने एक बड़ा बयान दिया है, जिसको लेकर ज्यादा बातचीत करने के लिए फिलहाल मेरे साथ मौजूद है राज्यसभा सांसद प्रदीप टम्टा जी। सर, देखा जाए तो मॉब लिंचिंग को लेकर लगातार सवाल उठ रहे थे, ऐसे में गृह मंत्री की तरफ से एक बड़ा बयान सामने आया। उन्होंने कहा है साफ तौर पर कि मॉब लिंचिंग गरीबों के साथ होती है, किसी पर्टिकुलर जाति के साथ नहीं। आप कांग्रेस से आते हैं, ऐसे में हमने लगातार देखा है कि कांग्रेस से मॉब लिंचिंग को लेकर कई बार जो है बड़े स्वर भी उठे हैं।
देखिए, मॉब लिंचिंग जब से भारतीय जनता पार्टी की मोदी सरकार आई है, इस देश में मॉब लिंचिंग एक खास समुदाय के लोगों को उसका निशाना बनाया जा रहा है। और गरीबी से तो पीड़ित ही थे, आखिर देश के गृह मंत्री बताए कि वो एक खास संप्रदाय ही मॉब लिंचिंग के शिकार हो रहे हैं। कल तक तो उनके जो आरएसएस के सबसे बड़े प्रवक्ता वो वो मान ही रहे थे कि मॉब लिंचिंग कोई भारतीय परंपरा है। लोगों को मारना भी जिन लोगों ने विदेशी और स्वदेशी में बांट दिया हो, उन लोगों से यही अपेक्षा, इसी बयान की अपेक्षा की सकती है। मॉब लिंचिंग इस देश के अंदर एक बहुत ही खतरनाक भीड़ की हिंसा है।
वीर सावरकर को जो है भारत रत्न देने की बात की जा रही है, बीजेपी की तरफ से जो है ये तर्क रखा गया है। कांग्रेस क्या अपना व्यू पॉइंट मानती है कि अब वीर सावरकर को, को जो है भारत रत्न दिया जाना चाहिए?
देखिए, बीजेपी से और हिंदुस्तान आरएसएस से इसकी ही अपेक्षा की सकती है। भी जिसको सावरकर कर रहे हैं, जिसने आ, सेलुलर जेल से रिहाई के लिए ब्रिटिश सरकार से माफीनामा लिखा हो और उसके बाद वहाँ से लौटने के बाद कभी देश की स्वतंत्रता संग्राम आंदोलन में हिस्सा न लिया हो, जो खुद इस देश के राष्ट्रपिता के हत्या के मामले में अभियुक्त रहे हों, ये है कि संदेह के आधार पर, सबूतों के संदेह के आधार पर गौडसे को फांसी की सजा हुई और आप संदेह साक्ष्यों के अभाव में आप छूट गए। आखिर ये देश जा क्यों रहा है? एक तरफ हम गांधी की 150वीं जयंती मना रहे हैं, आखिर वीर सावरकर का योगदान क्या है जो देश के सबसे बड़े सम्मान से आप उसको नवाज रहे हैं।
तो ये थे हमारे साथ प्रदीप टम्टा, जिनका साफ तौर पर कहना है कि देश, राष्ट्र और देश को बांटने के सिद्धांत को लेकर जिस व्यक्ति का नाम सबसे आगे आता है, आज बीजेपी उसी को भारत रत्न देने की बात कर रही है। कैमरा पर्सन विवेक के साथ मैं भावना, R9 TV, DELHI.